सबको नमश्कार करोना से निपटने के लिए दिल्ली में हम लोगों ने लॉकडाउन लगाया है लॉकडाउन लगाने ज़रूरी था ताकि करोना के केसेज में कमी आ सके चेन तूट सके लेकिन हम सब लोग जानते हैं कि लॉकडाउन खास कर गरीब लोगों के लिए बहुत बड़ा आर्थिक संकट पैदा कर देता है खास कर उन लोगों के लिए जो दिहाडी करके रोज कमाते हैं रोज खाते हैं ऐसे लोगों के लिए तो अपना घर चलाना मुश्किल हो जाता है। पिछले हफ़ते हम लोगों ने खासकर मजदूरों के लिए ऐलान किया था। हर मजदूर के एकाउंट में 55,000 रुपे हम लोगों ने डालने का एलान किया था उनके एकाउंट में 55,000 रुपे जावी चुके हैं जो लोग बिमार होते हैं जिनके RTPCR की रिपोर्ट पॉजिटिव आ रही है उनको भी अलग से मदद करने के हम लोगों ने एलान किया था उन मजदूरों के लिए आज हम दो निरने हम लोगों ने लिये हैं एक तो ये कि जितने दिल्ली में राशन काड़ धारक हैं लगबग 72,000,000 राशन काड़ धारक हैं इन 72,000,000 लोगों को अगले दो महीने के लिए मुफ्च में राशन दिया जाएगा इसका मतलब आप ये मत निकालिएगा कि लोगडाउन दो महीने चलेगा भगवान ना करे जादा दिन चलाना पड़े भगवान करे कि जल्दी केसिस कम होना चालू हो और जल्दी लॉठडाउन खतम हो लेकिन जो आर्थिक तंगी से गरीब आदमी जूज रहा है उसको मदद करने के लिए अगले दो महीने के लिए सरकार में निरने लिया है यह बिचारे रोज आटो चलाते थे टैक्सी चलाया करते थे शाम को थोड़े पैसे घर ले जाते थे और उसे से इनका घर चला करता था इन लोगों के घर में कोई बहुत ज्यादा सेविंग्स भी नहीं होती गरीब लोग होते हैं पिछले कुछ हफ्तों से दिल्ली के अंदर लॉगडाउन है जिसके वज़े से इन लोगों की रोजी रोटी बिल्कुल खतम हो गई है बिल्कुल बंद हो गई है तो जैसे पिछली साल हम लोगों ने किया था पिछली साल भी जब लॉगडाउन लगा था तो दिल्ली के सभी आटो चालकों को और टैक्सी चालकों को दिल्ली सरकार ने पांच-पांच हजार रुपे से दे के मदद की थी आज भी हम ये निरने लिया है कि हम दिल्ली सरकार सभी आटो चालकों और टैक्सी चालकों को पांच-पांच हजार रुपे दे कर मदद करेगी ताकि उन लोगों क इस आर्थिक तंगी के दौर में थोड़ी सी मदद मिल सके। मैं ये तो नहीं कहूँगा कि उनके सारी जो जितने देली कमाते थे वो उससे मदद होगी। लेकिन मैं उमीद करता हूँ कि इस आर्थिक तंगी के दौर में उनको मदद मिलेगी। तो लगबग पिछली बार भी हम लोगों ने एक लाख चपन हजार ऐसे ड्राइवर्स की मदद की थी। उन सब की मदद इस बार भी दिली सरकार करेगी। ये बहुत ही कठिन दौर है जिससे हम सब लोग गुजर रहे हैं। और खासतोर से ये जो सेकंड वेव आई है, ये सेकंड वेव तो बहुत बहुत जादा खतरनाक है। हम सब लोग देख रहे हैं कि चारो तरफ कितना दुख है, चारो तरफ लोग कितने परिशान हैं, चारो तरफ लोग कितने बिमार हैं। मेरी सब लोगों से हाथ जोड के विंती है कि ये समय हमें एक दूसरे की मदद करने का है ये समय एक अच्छा इंसान बनने का है सब लोग, चाहे वो किसी भी पार्टी के हो चाहे इस पार्टी के हो, चाहे बीजेपी के हो, चाहे कॉंग्रिस के हो, चाहे आम अदमी पार्टी के हो, सब लोग आपस में मिलके एक दूसरे की मदद करें, इस वक्त कोई राजनिती नहीं करने, सब मिलके करें, चाहे किसी भी धरम के हो, चाहे किसी भी जात के हो, ये बिम नहीं मिल रहा है उसको बेड दिलवाने में ढूंडने में उसकी मदद कर सकते हैं अगर किसी को कई वर केवल सूचना मिल जाने से काफी मदद मिल जाती है किसी को ऑक्सीजन दिलवाने में मदद कर सकते हैं किसी के घर में सब बिमार हो गए उनको खाना खिलाने में मदद कर सक मेरी सब लोगों से अपील है हाज जोड के अपील है कि सब कमाते हैं रोज खाते हैं ऐसे लोगों के लिए तो अपना घर चलाना मिश्किल हो जाता है पिछले हफ़ते हम लोगों ने खासकर मजदूरों के लिए ऐलान किया था कि हर मजदूर के ऐकाउंट में 5-5,000 रुपे हम लोगों ने डालने का ऐलान किया था उनके अकाउंट में 5-5,000 रुपे जावी चुके हैं जो लोग बिमार होते हैं जिनके आर्टी पीसे र की रिपोर्ट पॉजिटिव आ रही है उनको भी अलग से मदद करने के हम लोगों ने ऐलान किया था उन मजदूरों के लिए आज हम दो निरने हम लोगों ने लिये हैं एक तो ये कि जितने दिल्ली में राशन काड़ धारक हैं लगबग 72,000,000 राशन काड़ धारक हैं इन 72,000,000 लोगों को अगले 2 महीने के लिए मुफ्त में राशन दिया जाएगा इसका मतलब आप यह मत निकालिएगा कि लाग डाउन 2 दो महीने चलेगा भगवान ना करे जादा दिन चलाना पड़े भगवान करे कि जल्दी केसिस कम होना चालू हो और जल्दी लॉक्डाउन खतम हो लेकिन जो आर्थिक तंगी से गरीब आदमी जूज रहा है उसको मदद करने के लिए अगले दो महीने के लिए सरकार ने निरने लिया कि अगले दो महीने के लिए सब को राशन मुफ्त दिया जाएगा दिली सरकार की तरफ से और दूसरा निर्ने यह है कि जितने दिली में ऑटो चालक हैं, टैक्सी चालक हैं ये बिचारे रोज आटो चलाते थे, टैक्सी चलाया करते थे, शाम को थोड़े पैसे घर ले जाते थे उसे से इनका घर चला करता था। इन लोगों के घर में कोई बहुत ज़्यादा सेविंग्स भी नहीं होती, गरीब लोग होता है। पिछले कुछ हफतों से दिल्ली के अंदर लॉगडाउन है जिसके वज़े से इन लोगों की रोजी रोटी बिल्कुल खतम हो गई है। तो जैसे पिछली साल हम लोगों ने किया था पिछली साल भी जब lockdown लगा था तो दिल्ली के सभी आटो चालकों को और टैक्सी चालकों को दिल्ली सरकार ने 5-5,000 रुपे से दे के मदद की थी आज भी हम ये निरने लिया है कि हम दिली सरकार सभी आटो चालकों और टैक्सी चालकों को पांच-पाच हजार उपे दे कर मदद करेगी ताकि उन लोगों को इस आर्थिक तंगी के दोर में थोड़ी सी मदद मिल सके मैं ये तो नहीं कहूँगा कि उनके सारी जो जितने देली वो कमाते थे वो उससे मदद होगी लेकिन मैं उमीद करता हूँ कि इस आर्थिक तंगी के दोर में उनको मदद मिलेगी तो लगबग पिछली बार भी हम लोगों ने एक लाख चपन हजार ऐसे ड्राइवर्स की मदद की थी उन सब की मदद इस बार भी दिली सरकार करेगी ये बहुत ही कठिन दोर है जिससे हम सब लोग गुजर रहे हैं और खासतोर से ये जो सेकंड वेव आई है ये सेकंड वेव तो बहुत बहुत ज़ादा खतरनाक है हम सब लोग देख रहे हैं कि चारो तरफ कितना दुख है चारो तरफ लोग कितने परिशान है चारो तरफ लोग कितने बिमार है मेरी सब लोगों से हाथ जोड के विंती है कि ये समय हमें एक दूसरे की मदद करने का है ये समय एक अच्छा इंसान बनने का है सब लोग चाहे वो किसी भी पार्टी के हो चाहे इस पार्टी के हो, चाहे बीजेपी के हो, चाहे कॉंग्रिस के हो, चाहे आम अदमी पार्टी के हो, सब लोग आपस में मिलके एक दूसरे की मदद करें, इस वक कोई राजनीती नहीं करने, सब मिलके करें, चाहे किसी भी धरम के हो, चाहे किसी भी जात के हो, ये बिमार हो चाहे गरीब हो सब एक दूसरे की मदद करें अगर कोई बिमार है उसको अस्पिताल में एडमिट कराने की मदद कर सकते हैं अगर कोई किसी को बेड नहीं मिल रहा है उसको बेड दिलवाने में ढूनने में उसकी मदद कर सकते हैं अगर किसी को कई वर केवल सूचना मिल जा गरीब लोग हैं उनको आर्थिक मदद कर सकते हैं ताकि उनका घर चल सके तरह-परह से आप लोगों की मदद कर सकते हैं मेरी सब लोगों से अपील है हाठ जोड फील है कि सब की मदद कीजिए एक दूसरे की मदद कीजिए बहुत अनने लगेगा और तभी देश की years koly और अगर हम सब मिलके इस से लड़ेंगे तो मुझे पूरी उमीद है कि बहुत जल्द हम करोना से जीत पालेंगे नमस्कार